Hello everyone, welcome back to another video. और आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं 8x shampoo की, जिसका मैं इन डेप्थ रिव्यू करूंगा कि ये 8x shampoo basically है कैसे, इसके क्या साइड इफेक्ट्स हैं, क्या इसके बेनिफिट्स हैं और इसको कौन लोग यूज़ कर सकते हैं और कौन लोग यूज़ नहीं कर सकते। और this video is basically for Mayank, specially for you, because आपकी रिक्वेस्ट थी इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अदरवाइज मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो एक बना चुका हूँ। सो गाइस, हेयर फॉल आज के टाइम में बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। ये किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है। It's not like कि आपको 40 के बाद ये प्रॉब्लम होगी, it's not like that at all. ये किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, किसी को भी हो सकता है, वेदर इट्स अ बॉय और it's a girl, uncle aunty, चाचा ताऊ, किसी को भी हो सकता है। तो अगर आपको कोई इन्फेक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है, लाइक स्कैल्प में लोगों को इन्फेक्शन भी होता है, अगर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है then definitely you can use this 8x shampoo. But अगर आपको ऐसी कोई इन्फेक्शन रिलेटेड इशू है then definitely you should go to see the doctor first. सबसे पहले आप अपने डॉक्टर को दिखा लो कि बेसिकली आपको इन्फेक्शन जो हो रहा है वो किस वजह से हो रहा है, उसके बाद ही कोई प्रोडक्ट यूज़ करना, ये मैं आपको रिकमेंड करूँगा। बिना डॉक्टर की सलाह के आप कोई भी प्रोडक्ट यूज़ मत करना। बट अगर आपको नॉर्मल हेयर फॉल होना शुरू हो गया है, लाइक आपकी फैमिली हिस्ट्री में किसी को बाल्डनेस की प्रॉब्लम है, या फिर डेंड्रफ आपको हो गई है जिसकी वजह से आपका हेयर फॉल हो रहा है, या फिर सीजन चेंज होने की वजह से भी हेयर फॉल होना शुरू हो जाता है, तो अगर आपको इन दो तीन से रिलेटेड प्रॉब्लम है then definitely you can start using 8x shampoo. तो गाइज मैं तो यही रिकमेंड करूंगा, अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है तो आप ये शैम्पू यूज़ करना शुरू कर दो, और अगर आपको हेयर फॉल नहीं भी हो रहा आप एज ए नॉर्मल शैम्पू भी इसको यूज़ कर सकते हो। इतने सारे मार्केट में प्रोडक्ट हैं जो जिसके आपने एड्स भी देखे होंगे। Guys those products are not good for your hair. तो नॉर्मल शैम्पू की तरह आप 8x shampoo को यूज़ कर सकते हो। अब इसको बेसिकली यूज़ कैसे करना है, तो मैं कैसे यूज़ करता हूँ गाइज, मैं ऑल्टरनेट डेज पे इसको यूज़ करता हूँ। लेट से अगर आज मैंने शैम्पू किया है अपने बालों को, तो मैं कल बालों को शैम्पू नहीं करूँगा, कल मैं करूँगा ऑयलिंग। रात को सोने से पहले मैं कोकोनट हेयर ऑयल लेता हूँ और उसकी मसाज शुरू कर देता हूँ। तो मसाज करके फिर मैं सो जाता हूँ और उसके नेक्स्ट डे मैं 8x से हेयर वॉश कर लेता हूँ। तो this is how I basically use this 8x shampoo and I would recommend you as well कि आप भी इसी तरह से यूज़ कर, करें, बिकॉज अगर आप डेली यूज़ करोगे कोई भी शैम्पू, 8x हो या कोई भी शैम्पू हो, तो ड्राइनेस बहुत ज़्यादा हो जाएगी, डेंड्रफ होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो बेटर है आप भी ऑल्टरनेट डेज पे ही यूज़ करें। और गाइज मैं एक चीज़ पहले क्लियर कर दूं, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। मैं खुद पता नहीं कब से इसको यूज़ कर रहा हूँ, मुझे तो याद भी नहीं है कितना टाइम हो गया, लेकिन लगभग एक साल होने को है जब से मैं इसको शैम्पू को यूज़ कर रहा हूँ। अब चाहे मेरे को हेयर फॉल हो या ना हो, मैं इसी को यूज़ कर रहा हूँ ऑल्टरनेट डेज़ पे। तो गाइज़ मैं यही बोलूँगा आप इसको यूज़ करना शुरू कर दें। अगर आपको हेयर फॉल है तो आप सेम डेज़ के रिजल्ट्स देखोगे, और जब आपका हेयर फॉल बंद भी हो जाए आप नॉर्मल वे में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। यूजुअली जैसे आप बाकी शैम्पू यूज़ करते हैं आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं।
ये शैम्पू बेसिकली डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं जिनको सर में इन्फेक्शन हो जाता है उनको, या जिनको डेंड्रफ की प्रॉब्लम होती है उनको, और ये हेयर फॉल जिसको होता है उनको। तो इट्स नॉट लाइक कि अगर आपको इन्फेक्शन नहीं है तो आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे कॉम्बीफ्लेम है, डॉक्टर्स उसको फीवर में भी यूज़ करने के लिए देते हैं। फीवर में भी आप कॉम्बीफ्लेम लेते हैं और पेन किलर में भी आप उसको यूज़ कर लेते हैं। तो सेम उसी तरह से अगर आपको इन्फेक्शन हो रहा है सर में, तो बिना डॉक्टर की रिकमेंडेशन के तो मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा आप कोई भी प्रोडक्ट यूज़ ना, लेकिन किसी दूसरे प्रोडक्ट को यूज़ करने से बेटर है आप इसको यूज़ करना शुरू कर दो। ये आपके डेंड्रफ में भी बहुत काम करेगा और आपका हेयर फॉल भी होने से रोकेगा। अब अगर आपका 8x shampoo से भी हेयर फॉल कम नहीं हो रहा है, वैसे तो मैं बोल रहा हूँ हो जाएगा, बट अगर इफ़ इन केस नहीं हो रहा है देन आप एक Biotin प्लस की टैबलेट आती है, आप वो लेना और शुरू कर दो। तो 8x shampoo जब मैंने स्टार्ट किया था यूज़ करना, मैं एक्चुअली Biotin Tablet भी मुझे भी यही शुरू करना था, बट मेरा 8x से ही हेयर फॉल रुक गया। लेकिन प्लस पॉइंट क्या है, मैं डेली मल्टीविटामिन लेता हूँ हेल्थ कार्ड की, तो उसमें Biotin भी है। अगर आपका हेयर फॉल सिर्फ इससे नहीं रुक रहा है, अभी भी आपको थोड़ा बहुत हेयर फॉल हो रहा है 8x shampoo use करने के बाद भी, तो आप Biotin प्लस टैबलेट आती है वो लेना शुरू कर दो। और अगर आपको Biotin प्लस टैबलेट नहीं मिलती तो आप मल्टीविटामिन लेना स्टार्ट कर सकते हैं जिसमें Biotin हो। तो मैं तो हेल्थ कार्ड का मल्टीविटामिन लेता हूँ जिसमें Biotin है, तो ये मेरे लिए एक एडवांटेज हो गया कि मैं मल्टीविटामिन ले रहा हूँ, उसमें Biotin भी मेरे को मिल रहा है, which is good for my hair. तो Biotin बेसिकली बालों के लिए होता है, तो आप Biotin की या तो कोई टैबलेट शुरू कर दो या फिर आप मल्टीविटामिन लेनी शुरू कर दो। डेली एक टैबलेट आपको लेनी है। And I guarantee you guys, आपका विद इन अ वीक आप खुद नोटिस करोगे आपका हेयर फॉल बहुत कम हो जाएगा, बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगा। वैसे तो आपका 8x से ही कंट्रोल हो जाना चाहिए, बट कुछ लोगों के केसेस में नहीं होता, सबकी बॉडी अलग अलग होती है। तो अगर आपको 8x से भी लग रहा है कि उतना कंट्रोल नहीं हुआ है तो आप Biotin की टैबलेट लेनी भी शुरू कर दो, चाहे वो Biotin की ही टैबलेट हो या फिर मल्टीविटामिन में Biotin का हो तो वो भी चलेगा, नो नो इशू। तो गाइज़ ये था आपको कैसे इसको बेसिकली यूज़ करना है, और इसमें कोई एज बाउंडेशन नहीं है। अंकल आंटी चाचा ताऊ मम्मी पापा कोई भी शैम्पू को यूज़ कर सकता है, और मल्टीविटामिन तो सभी को खाना चाहिए। एंड जेंडर में भी कोई इशू नहीं है, लड़का हो या लड़की हो, कोई भी शैम्पू को यूज़ कर सकते हैं। तो ये बेसिकली एक आप नॉर्मल शैम्पू की तरह ही इसको यूज़ कर सकते हो। तो ये शैम्पू बेसिकली बना ही डेंड्रफ के लिए है, हेयर फॉल के लिए है, और सर में अगर किसी को नॉर्मल इन्फेक्शन हो जाता है उसके लिए है। लेकिन अगर आपको इन्फेक्शन है तो मैं बोलूँगा आप डॉक्टर से ही पहले दिखा लें, बेवजह घर पे डॉक्टर मत बनना। बट अगर आप कोई दूसरा शैम्पू यूज़ करते हो तो उसको हटाओ और इसको अपनी लाइफ में ऐड करो, और जैसे आप नॉर्मल शैम्पू यूज़ करते हो इसको भी वैसे यूज़ करना शुरू कर दो। So this is how we can use this 8x shampoo. I hope you like this video. See you in the next video. Till then, goodbye and take care, and don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell. See you, goodbye and take care.